तीन जून भारत के ओरिसा राज्य में दो या त्री ट्रेनों की टक्कर में कम से कम 233 लोग मारे गए और 900 घायल हो गए। एक सरकारी अधिकारी ने शरिवार को कहा, रेल दुरघटना को एक दशक से अधिक समय में देश का सबसे घातक बना गिया। राज्य के मुख्य सचिप प्रदीप जेना ने ट्विटर पर कहा कि शुक्रवार की दुरघटना में मरने वालों की संध्या बढ़ने की उन्मीद है। उन्होंने कहा कि उनिसा के बालासो और जिले में दुरघटनास्थल पर 200 से अधिक एम्बुलेंस को बुलाया गया था और वहां पहले से मौझू नसी में से सो अधिरिक डॉक्टरों को लगाया गया था। शुक्रवार के वीडियो फोटेज में को ले संधिकारियों को रेल में ट्रैक से सपेंट नपरों में थाके शबों को ले जाते वोई दिखाया गया है। शुक्रवार के लीडियो फोटेज में दिखाया गया है कि गुचामत राताक्षतिक्रस ट्रेन में से किसी एक पर चणकर जीवत पचे लुगू को पूप रहे हैं जबकि यात्रियों में मदद के लिए पुकारा और मलबे के पास दिस्टर्में थे